नमस्कार दोस्तों, मैं PUSHPENDRA SINGH आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आज की प्री रिकॉर्डेड वीडियो में। आज की वीडियो में यहाँ पर करेंगे हम बिटकॉइन का एक डिटेल एनालिसिस। सीधे चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर और यहाँ पर करते हैं एक डिटेल एनालिसिस हमेशा की तरह। तो जब मैं आप सभी के साथ में यहाँ पर ये एनालिसिस कर रहा हूँ, उस टाइम बिटकॉइन का प्राइस चल रहा है यहाँ पर eighteen thousand nine hundred twenty seven dollar. तो लगभग काफ़ी लंबे टाइम से nineteen thousand two hundred, nineteen thousand three hundred, then again reject हो गए eighteen thousand six hundred, seven hundred, एक जोन के अंदर यहाँ पर बिटकॉइन का प्राइस चल रहा है। तो यहाँ पर थोड़ा सा करेंगे यहाँ पर आज डिटेल एनालिसिस, क्योंकि काफ़ी सारे यूजर ऐसे हैं जो यहाँ पर क्या है कि कंफ्यूज हैं और ऑब्वियसली काफ़ी लंबे टाइम से या तो मार्केट नीचे की तरफ ही जाए या कम से कम ऊपर की तरफ आए तो कुछ ट्रेंड पता चले, लेकिन यहाँ पर एक पर्टिकुलर एक जोन के अंदर यहाँ पर ट्रेड हो रही है। तो अगर हम यहाँ पर एक देखें मोटा मोटा, मैंने टाइम सेव करने के लिए ऑलरेडी चार्ट ड्रॉ कर लिया है। तो अगर यहाँ पर आप देखोगे तो ये एक चैनल है, ये चैनल का यहाँ पर क्या है कि 19,800 यहाँ पर एक तरीके से क्या है कि टॉप है, और इस चैनल का जो बार बार विक लग रही है बॉटम वो है यहाँ पर 18,154। तो अगर हम 19 सितंबर को देखें तो यहाँ पर भी सेम हुआ, बिटकॉइन का प्राइस यहाँ पर चल रहा था 19,920 और वहाँ से सीधा जो क्रैश हुआ हमें यहाँ पर देखने को मिला 18,154 डॉलर। फिर अगेन ट्वेंटी फर्स्ट को भी सेम चीज़ हुई, एक अप डायरेक्शन में हुई, यहाँ पर 19,839 तक प्राइस गया और फिर रिजेक्शन होके हमें यहाँ पर अगेन प्राइस 18,200, 18,100 वाली रेंज में देखने को मिल गया। लेकिन पिछले दो दिनों से, से अगर हम देखें, दो तीन दिनों से, तो यहाँ पर क्या है कि एक प्राइस एक बहुत छोटे से एरिया के अंदर यहाँ पर होल्ड करता हुआ नजर आ रहा है। वो एरिया है यहाँ पर क्या कि 19,000 का, आप कह सकते हो 18,900, 19,000, इसी एरिया के अंदर यहाँ पर होल्ड कर रहा है। तो यहाँ पर क्या है कि जब इस तरह से मार्केट क्या है कि एक, एक पर्टिकुलर रेंज बाउंड के अंदर यहाँ पर चलता है कोई भी कॉइन, तो उस कंडीशन को कहते हैं साइडवेज। और साइडवेज के अंदर क्या होता है कि एक डिफिकल्ट होता है एक ट्रेंड को फाइंड करना, क्योंकि अगर यहाँ पर आप देखोगे कोई भी कोई ऐसा ना तो यहाँ पॉजिटिव ट्रेंड बनना है ना कोई नेगेटिव ट्रेंड बनना है, और यहाँ से क्या है नीचे की तरफ कुछ विक लगे तो एटलीस्ट क्या है कि यहाँ पर बॉटम पकड़ में आए। तो अगर अभी का हम बॉटम देखें, अगर हम पुरानी हिस्ट्री से देखें तो सिक्स, सिक्स ऑफ सितंबर को यहाँ पर 18,000 के आसपास का यहाँ पर बॉटम लगा था, और उसके हिसाब से क्या है कि अगर हम देखें और अगर हम बॉटम वाइज देखें तो यहाँ पर क्या है दूसरा बॉटम यहाँ पर लगता हुआ आ रहा है 17,000 के आसपास का। तो यहाँ पर थोड़ा सा भी क्या है कि यहाँ पर ऑब्वियसली क्या है कि वीकेंड है तो वीकेंड में इतना वॉल्यूम नहीं रहता। तो अगर आज यहाँ पर या कल यहाँ पर दो दिन यहाँ पर बिटकॉइन के प्राइस ने होल्ड कर लिया तो यहाँ पर क्या है कि पॉसिबिलिटी है कि हम यहाँ पर अप डायरेक्शन के अंदर यहाँ पर जाएंगे। अदरवाइज क्या है कि क्योंकि यहाँ पर वॉल्यूम नहीं है, नीचे बहुत ज़्यादा बहुत कम वॉल्यूम है, ट्रेड बहुत ज़्यादा एक्टिव नहीं हो रही, तो हम यहाँ पर क्या है कि 17,000 का टारगेट पकड़ सकते हैं। और ये जो एरिया है यहाँ पर क्या है कि हमें बिल्कुल ट्रेड अवॉइड करनी चाहिए, क्योंकि ट्रेड यहाँ पर क्या है कि एक रेंज बाउंड के अंदर चल रही है, क्योंकि यहाँ से जो भी मूव होगा चाहे वो अप डायरेक्शन में हो या डाउन, डाउन डायरेक्शन में हो, यहाँ से बड़ा ही मूव होगा।
तो इसलिए क्या है कि यहाँ पर इस कंडीशन के अंदर, क्योंकि यहाँ से थोड़ा सा ट्रेंड यहाँ पर एटलीस्ट क्या है कि यहाँ पर ट्वेंटी थाउजेंड एबव भी यहाँ पर बिटकॉइन का प्राइस जाए तो कम से कम यहाँ पर क्या है कि ट्रेंड पकड़ में आएगा। और अगर हम पास्ट हिस्ट्री के अंदर देखें तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ऐसे ही यहाँ पर क्या है कि बिटकॉइन चल रहा था लगभग नाइनटीन थाउजेंड के आसपास, और वहाँ से जब हमें एक शार्प डंप देखो, देखने को मिला था एटीन थाउजेंड के आसपास प्राइस यहाँ पर पहुँच गया था। सेम सिचुएशन यहाँ पर भी बन सकती है, पर यहाँ पर बनने के लिए एटलीस्ट क्या है कि हमें यहाँ पर अगर आप ये चार्ट देखोगे तो यहाँ पर काफ़ी लंबे टाइम यहाँ पर जो साइडवेज मार्केट स्टार्ट हुई थी ट्वेंटी सिक्स ऑफ अगस्त से लेके और यहाँ पर सिक्स ऑफ सितंबर तक चली थी। तो यहाँ भी क्या हुआ है कि जो ये मार्केट यहाँ पर डाउन ट्रेंड स्टार्ट हुआ है, वो डाउन ट्रेंड तो कंटिन्यू चल रहा है, लेकिन इस रेंज बाउंड के अंदर देखा जाए तो सेवनटीन सितंबर से चल रहा है और अभी भी क्या है कि ट्वेंटी फिफ्थ सितंबर तक यहाँ पर सेम सिचुएशन है। हो सकता है कि यहाँ पर क्या है कि ये वीक भी यहाँ पर इसी कंडीशन के अंदर जाए और जो अक्टूबर मंथ है वहाँ पर कुछ एक पॉजिटिव ट्रेंड देखने को मिले। हमेशा अक्टूबर मंथ यहाँ पर एक बुलिश देखा गया है ज़्यादातर अगर पास्ट की हिस्ट्री में देखा जाए, और सितंबर मंथ बेरिश देखा गया है। अगर हम उस कंसेप्ट को भी देखें, उस थ्योरी को भी देखें, तो यहाँ पर थोड़ा सा हमें पॉजिटिव ट्रेंड जरूर देखने को मिल सकता है। बट अभी यहाँ पर जो सिचुएशन है, आप इसी वजह से क्या है कि मैं पिछले दो तीन दिन से आप सभी के साथ में चार्ट नहीं डाल रहा था, ना ही मैं आपके साथ में कोई टीए कर रहा था, क्योंकि दो तीन दिन से यहाँ पर ऐसी कंडीशन के अंदर यहाँ पर प्राइस बिटकॉइन का प्राइस है eighteen thousand eight hundred, nineteen thousand two hundred, एक रेजिस्टेंस को ना ना ब्रेक कर पा रहा है, सपोर्ट भी यहाँ पर क्या कि एक मीडियम लेवल का सपोर्ट यहाँ पर होल्ड कर रहा है। तो यहाँ पर एटलीस्ट हमें यहाँ पर दो दिन यहाँ पर वेट करना चाहिए। उसके बाद में हम यहाँ पर क्या कि अभी देखो एटीन थाउजेंड एट हंड्रेड पर आ गया, तो यहाँ पर अभी इस तरह की मूव चल रहे हैं। नहीं, अब देखो अभी हंड्रेड डॉलर का सीधे सीधे यहाँ पर शार्प डंप आ गया, तो नाइनटीन थाउजेंड टू हंड्रेड तक जाने की कोशिश होती है, फिर नाइनटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड की जाने की कोशिश होती है, और यहाँ पर एक रिजेक्शन मिल जाता है। तो ये इस कंडीशन में थोड़ा सा ट्रेड अवॉइड करो और यहाँ पर वेट करो, क्योंकि यहाँ से जो भी नेक्स्ट पॉसिबल मूव होगा वो बड़ा ही होने वाला है। और अगर हम बुल रैली की बात करें, एक अच्छी रैली की बात करें, तो वो तो अभी तक दूर दूर तक यहाँ पर दिखाई नहीं दे रही है, क्योंकि कोई मार्केट के अंदर आप देखो कोई बहुत ज़्यादा वॉल्यूम नहीं है, बहुत ज़्यादा ट्रेड भी नहीं हो रही है। लेकिन ऑल्ट कॉइन के लिए यहाँ पर काफ़ी अच्छा हो सकता है अगर बिटकॉइन इसी डायरेक्शन के अंदर भी यहाँ पर एटलीस्ट क्या है कि दो वीक होल्ड कर ले, क्योंकि ऑल्ट के अंदर क्या होता है कि ऑल्ट इतने वॉलेटाइल हैं अभी इस टाइम कि बिटकॉइन यहाँ पर फाइव हंड्रेड डॉलर का डंप लेता है, लेकिन ऑल्ट क्या है कि वहाँ पर ट्वेंटी परसेंट थर्टी परसेंट तक का डंप ले रहा है। तो थोड़ा सा यहाँ पर वेट करो। इसी वजह से क्या है कि मैं यहाँ पर अवॉइड कर रहा था कि आपको यहाँ पर टी एस ए करूँ कोई, क्योंकि कोई ट्रेंड यहाँ पर नज़र नहीं आ रहा है। तो मैंने मोटा मोटा आपको क्या है कि सारी चीज़ें बता दी, और उम्मीद करता हूँ कि जब मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊँगा तो कुछ ना कुछ यहाँ पर वन साइड एनालिसिस निकल के आएगा, कोई नेक्स्ट पॉसिबल एक अच्छा मूव निकल के आएगा। तो अभी के लिए गुड बाय, मिलते हैं अगली वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब कर देना, टेलीग्राम जिन भाइयों ने ज्वाइन नहीं किया है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक पड़ा हुआ है, आप वहाँ से क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में।